हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Passion Maths Study में। आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास 12 के इनडिफिनिट integration यानी definite integration में हम पिछले वीडियो में जो है वो ऑब्जेक्टिव सॉल्व किए थे। आज के इस वीडियो में जितना भी दो नंबर का पांच नंबर का आया हुआ है सभी को सॉल्व करेंगे। तो देखिए ये जो है वह गिवन दिया हुआ और ये 2021 ईस्वी में आया हुआ है। कहता है यानी कि integration of cos x cos log x बटे एक्स ये जो है वो वन से ई तक दिया हुआ है। ठीक है, तो चलिए इनको हम सॉल्व करते हैं सॉल्यूशन। तो सबसे पहले हम इसमें क्या करेंगे तो पुट कर देंगे। ये देखिए कोस लॉग एक्स है तो इसको हम टी इक्वल टू जो है वह लॉग एक्स को हम पुट कर देते हैं। अब देखिए यहाँ पे डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, तो differentiation with respect to x यानी कि एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तो d t by d x equal to log x का वन बाय एक्स। तो देयरफॉर यहाँ जो है वह डी एक्स इक्वल टू आ जाएगा एक्स डी टी, ये हमारा एक्स डी टी आ जाएगा। अब देखिए ये तो हमारा जो है वह definite integration है, इसमें जो है वह हमको जो है वह लिमिट भी चेंज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम लिखते हैं अपर लिमिट, अपर लिमिट हमारा कौन सा है, तो अपर लिमिट हमारा है एट यानी कि एक्स इक्वल टू ई है। तो यहाँ पे जो है वह टी इक्वल टू हम जब निकालेंगे तो लॉग ई हो जाएगा, लॉग ई का मान वन होता है, यानी कि जो है वह टी इक्वल टू वन हो गया। एंड हम निकालेंगे लोअर लिमिट, लोअर लिमिट अब हम जो है वह निकालेंगे। तो लोअर लिमिट जो है वह हम किस पे निकालेंगे, एट एक्स इक्वल टू जो है वह वन है, तो ये वन पे निकालेंगे तो ये हमारा जो है वह टी इक्वल टू जो है वह लॉग वन, तो लॉग वन का वैल्यू जीरो होता है, तो ये जीरो हो जाएगा। तो therefore t equal to zero, यानी कि अपर लिमिट लोअर लिमिट को दोनों को जो है वो हम चेंज कर दिए। यहाँ पे जो है वह टी बराबर वन आया है, तो यह इतना आया है। तो अब हम क्वेश्चन चलेंगे नाउ। देखिए यानी कि जब at x equal to e था तो टी का मान कितना आया, वन आया है। तो ये हमारा आई इक्वल टू वन से लेकर कहाँ तक है, तो यानी जीरो से वन तक है। और ये हमारा कोस लॉग एक्स की जगह पे ये हमारा टी हो जाएगा और ये बटे में जो है वह यानी कि हमारा कितना है तो एक्स है, और ये डी एक्स के स्थान पे जो है वह एक्स डी टी रख देंगे, एक्स डी टी। अब देखिए ये एक्स एक्स कैंसिल, तो ये हमारा आई इक्वल टू जो है वह integration ऑफ जीरो से one cos t d t. Cos का integration क्या होता है, साइन होता है, तो ये हमारा हो जाएगा साइन टी जीरो से वन। अब हम जो है वो अपर लिमिट लोअर लिमिट रख देंगे, तो ये हमारा आई इक्वल टू जो है वह यानी कि ये हमारा आई इक्वल टू, ये आई इक्वल टू हो जाएगा, आई इक्वल टू हो जाएगा साइन वन माइनस ये साइन जीरो। तो साइन जीरो का मान कितना होता है, तो साइन जीरो का जो है वो मान कितना होता है, तो साइन जीरो का मान जो है वह तो ये हमारा साइन जीरो का मान जीरो होता है, तो therefore I equal to sine one हमारा जो है वह आंसर हो जाएगा। तो यही जो है वो हमारा फाइनली आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग ये क्वेश्चन जो है वो बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए होंगे। तो अब देखिए इसका तीन नंबर को यानी दो नंबर क्वेश्चन, दो नंबर क्वेश्चन जो है वह गिवन जो दिया हुआ है उनको हम पहले लिख लेते हैं। गिवन ये आई इक्वल टू दिया हुआ है integration ऑफ जीरो से pi by two log tan x, ये जो है वह दिया हुआ है डी एक्स। तो चलिए इनको हम सॉल्व करते हैं सॉल्यूशन। तो देखिए इसको हम यहाँ पे जो है वह घेर देते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम प्रॉपर्टीज लगाएंगे, using, using property, using property zero to a f x d x equal to ये प्रॉपर्टीज होता है zero to a f a minus x d x. यही प्रॉपर्टीज यहाँ पे अप्लाई करेंगे, इनका नाम फर्स्ट दे दीजिए। तो फर्स्ट दे देंगे तो देखिए यहाँ पे यानी कि जो है वो ये प्रॉपर्टीज हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो ये आई इक्वल टू जीरो से pi by two log tan, देखिए दोनों का एंगल को हम जोड़ देते हैं और ये जो है वो यानी कि एक्स में घटा देते हैं, तो ये हमारा pi by two minus x d x हो जाएगा। ये हो जाएगा तो ये आई इक्वल टू जो है वह जीरो से पाई बाई टू और ये लॉग, ये देखिए tan pi by two minus x cot x हो जाएगा, ये हमारा होगा कोट एक्स। इसको डी एक्स नाम दे दीजिए, इसका सेकेंड नाम दे दीजिए। अब देखिए समीकरण फर्स्ट और सेकेंड को हम जोड़ते हैं तो आई आई कितना हो जाएगा, टू आई हो जाएगा। ये जोड़ते हैं तो आप लोग अच्छे से देखिएगा। तो देखिए यहाँ पे जो है वो हम adding equation first and second किए हैं, तो ये हमारा इतना रिजल्ट आएगा, ठीक है। तो अब देखिए ये टू आई इक्वल टू, देखिए दोनों का लिमिट जब सेम रहता है तो इनको हम लिख सकते हैं जीरो से पाई बाई टू ये लॉग ये टेन एक्स प्लस ये लॉग कोट एक्स, इनको जो है वो हम ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। और ये डी एक्स, यहाँ पे देखिए एक फॉर्मूला होता है लॉग एम माइनस ये log n, log m minus log n का फॉर्मूला होता है लॉग एम बाय एन, ये जो है वो फॉर्मूला होता है। तो यही फॉर्मूला यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे। तो ये टू आई इक्वल टू ये जीरो से pi by two log m minus n, तो ये होता है log m into n, sorry ये लॉग यानी कि एम माइनस एन ये फॉर्मूला होता है, और जो है वह लॉग एम प्लस एन का जो है वह फॉर्मूला, जो फॉर्मूला यूज करने वाला था वो हम लिखे ही नहीं, ये होता है लॉग एम इंटू एन, ये हमारा हो जाएगा tan x into cot x d x. अब देखिए tan x into cot x कितना मान होता है, तो इसका वैल्यू वन होता है, तो वन होता है तो यहाँ पे टू आई इक्वल टू जीरो से pi by two log one d x हो जाएगा। लॉग वन यानी कि वैल्यू कितना होता है, तो लॉग वन का वैल्यू जीरो होता है, तो ये जीरो से pi by two zero d x हो जाएगा। तो ये पूरे टर्म सभी जो है वह जीरो हो जाएगा। तो two I equal to zero, तो therefore I equal to zero. This is my answer. यही जो है वो हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। यही जो है वो हमें प्रूव करने के लिए दिया था, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये हमारा दो नंबर था। अब देखिए इसका तीन नंबर क्वेश्चन। तीन नंबर क्वेश्चन कहता है इवेल्युएट करने के लिए इन गिवन ये I इक्वल टू दिया हुआ है हमें दो से तीन दिया हुआ है, और ये डी एक्स और यहाँ पे एक्स लॉग एक्स ये जो है वह दिया हुआ है। चलिए इनको हम सॉल्व करते हैं। यहाँ पर भी जो है वो हम पुट कर लेंगे सॉल्यूशन। यहाँ भी जो है वो लॉग एक्स को जो है वो हम पुट कर देते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे पुट, यानी ये तो पुट दे दिए हैं, put t equal to log x, log x को पुट कर देंगे। अब इनका डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो डिफ्रेंशिएट करेंगे, differentiation with respect to x on both side. तो ये हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये डी टी अपॉन ये डी एक्स, लॉग एक्स का कितना होता है तो one by x, therefore d x equal to जो है वह एक्स डी टी, ये इतना हो जाएगा। एक्स डी टी ये इतना हो गया। अब देखिए इनसे आगे इनको हम सॉल्व करते हैं, तो इनसे आगे इनको सॉल्व करेंगे तो ये इतना हो गया। अब देखिए इसमें लिमिट भी चेंज करेंगे, तो पहले हम लिखते हैं upper limit, upper limit at x equal to तीन पर, तो यहाँ पे हम टी इक्वल टू जो है वह अपर लिमिट निकालेंगे तो t equal to log x के स्थान पे थ्री हो जाएगा, एंड हम निकाल लेंगे लोअर लिमिट, लोअर लिमिट निकाल लेंगे at x equal to two पर, तो टू पर जब हम निकाल लेंगे तो t equal to log two, ये इतना हो गया। अब हम क्वेश्चन जो है वो हम चलते हैं नाउ। ये देखिए ये I इक्वल टू जो है वह ये हमारा कितना हो जाएगा, देखिए तीन का स्थान पे जो है वह हमारा लॉग थ्री हो जाएगा और इसका स्थान पर लॉग टू, ठीक है, और ये डी एक्स का स्थान पर एक्स डी टी, ये इतना हो गया, और ये एक्स और ये लॉग एक्स का स्थान पर टी, ये और ये कैंसिल, ये I equal to log three log two d t by t. अब देखिए यहाँ पे बुआ जी one by x d x का integration क्या होता है, लॉग मोड एक्स होता है, ये होता है। ये फॉर्मूला यहाँ पे अप्लाई करिए, तो यहाँ पे I इक्वल टू हमारा हो जाएगा कितना होगा, तो ये हमारा होगा लॉग मोड ये जो है वह टी हो जाएगा।
और ये लिमिट जो है वो हमारा लॉग टू से लॉग थ्री हो जाएगा। ये हमारा आई इक्वल टू जो है वह यानी कि upper limit minus lower limit रखिए, तो ये हमारा होगा लॉग थ्री माइनस ये लॉग टू। तो ये हमारे देखिए लॉग एम माइनस एन का फॉर्मूला हो जाएगा, तो therefore I equal to log m यानी लॉग थ्री बटे जो है वह लॉग टू, ये जो है वह हमारा फाइनल क्या होगा तो आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग ये क्वेश्चन जो है बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए होंगे। तो चलिए अब इनका जो है वो हम नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, यानी फाइव नंबर। तो आप लोग अच्छे से देखिएगा, ये हमारा थ्री नंबर था, तो अब देखिए four number question. Four number question given दिया हुआ है, उनको हम पहले लिख लेते हैं। तो ये आई इक्वल टू दिया हुआ है, ये दिया हुआ है जीरो से pi by four tan square x d x, और ये जो है वह दो हज़ार बीस ईस्वी में आया हुआ है। इसको जो है वह इवेल्युएट करना है, ठीक है। तो देखिए इसको इवेल्युएट करने के लिए क्या करना पड़ेगा कि I equal to tan square, tan का तो integration आप लोग जानते हैं, लेकिन टेन स्क्वायर का जो है वो नहीं जानते हैं। तो टेन स्क्वायर को नहीं जानते हैं तो इसको जो है वो हम चेंज कर देंगे। तो इसको हम लिख सकते हैं sec square x minus one, तो बिल्कुल लिख सकते हैं, और ये डी एक्स हम जानते हैं चूंकि सेक स्क्वायर एक्स माइनस जो है वह टेन स्क्वायर एक्स का फॉर्मूला होता है वन, ये जो है वह sec square x minus tan square x का फॉर्मूला होता है वन, ये फॉर्मूला होता है। यहाँ जो है वो हम यानी कि सेक स्क्वायर एक्स यानी टेन स्क्वायर एक्स हम निकालेंगे, यानी टेन स्क्वायर एक्स जब हम निकालेंगे तो इसको इस साइड भेज देंगे, इसको इस साइड भेज देंगे, तो ये हमारा हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स और ये माइनस वन, ये इतना हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है वह यही फॉर्मूला जो है वह हम यूज करने वाले हैं, तो आप लोग अच्छे से देखिएगा। तो ये हमारा I equal to sec square x का integration क्या होता है, तो सेक का हमारा टेन होता है, तो ये हमारा हो जाएगा टेन एक्स माइनस ये वन टू वन का तो हमारा एक्स हो जाएगा, तो ये एक्स हो गया, ये जीरो से पाई बाय फोर। अब हम सभी में जो है वह वैल्यू रखते हैं अपर लिमिट और लोअर लिमिट का। ये आई इक्वल टू पहले हम अपर लिमिट रखेंगे तो ये tan pi by four minus ये, ये हमारा हो जाएगा कितना, तो ये होगा पाई बाय फोर माइनस यहाँ पे हमारा होगा टेन जीरो माइनस ये जीरो और ये ब्रैकेट बंद। ये I equal to tan pi by four का वैल्यू वन माइनस ये pi by four, tan zero का वैल्यू कितना होता है जीरो होता है, तो यही जो है वो हमारा फाइनल क्या होगा तो आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग ये चार नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए होंगे। चलिए अब हम पांच नंबर क्वेश्चन लेते हैं, तो आप लोग अच्छे से देखिएगा। अब देखिए इसका five number question given I equal to ये दिया हुआ integration ऑफ जीरो से pi by two cos square x d x, और दो हजार उन्नीस में आया हुआ है दो नंबर में। चलिए ये हम सॉल्व करते हैं सॉल्यूशन। यहाँ पर प्रॉपर्टीज लगाएंगे यूजिंग Using property, using property zero से a f x d x equal to zero से a f a minus x d x, ये जो है वो हम प्रॉपर्टीज यहाँ पे लगाते हैं। तो ये आई इक्वल टू जीरो से पाई बाई टू, यहाँ पे हम जब लगाएंगे तो ये हमारा कोस स्क्वायर ये pi by two minus x d x, ये हमारा फाइनली होगा। इसका नाम फर्स्ट दे दीजिए। ये हमारा आई इक्वल टू जीरो से पाई बाई टू यानी cos pi by two minus sine, तो ये हमारा हो जाएगा pi by two minus x sine हो जाएगा। तो ये स्क्वायर है तो sine square x d x, इसका नाम सेकेंड दे दीजिए। यहाँ पे लिखिए adding equation, adding equation first and second, तो दोनों इक्वेशन को हम ऐड करेंगे तो ये आई आई कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, और ये हमारा जीरो से पाई बाई टू, ये और ये जोड़ेंगे तो ये हमारा हो जाएगा कितना, साइन स्क्वायर एक्स प्लस ये कोस स्क्वायर एक्स हो जाएगा, और ये डी एक्स है तो डी एक्स। देखिए बुआ जी इसका मान कितना होता है तो वन होता है, तो ये टू आई इक्वल टू जीरो से pi by two one d x ये हो जाएगा। तो अब देखिए ये टू आई इक्वल टू इसका integration एक्स हो जाता है जीरो से पाई बाई टू। अब देखिए ये टू आई इक्वल टू ये हमारा हो जाएगा pi by two minus zero, यानी कि ये हमारा होगा कितना, तो देखिए अब आपको दिख रहा होगा तो ये हमारा हो जाएगा टू आई इक्वल टू ये pi by two by two, therefore ये आई इक्वल टू जो है वह पाई बाई दो दूनी चार, ये जो है वह हमारा फाइनल क्या होगा तो हमारा आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप
अब देखिए इसका 8 नंबर क्वेश्चन गिवन I equal to जो है वह integration of pi by six से पाई बाई थ्री दिया हुआ है और ये डी एक्स बटे one plus root tan x ये दिया हुआ है। चलिए इनको हम सॉल्व करते हैं। तो सॉल्यूशन तो देखिए ये जो है वह आई इक्वल टू ये हमें दिया हुआ है पाई बाई सिक्स से ये हमारा पाई बाई थ्री, ठीक है। और ये देखिए डी एक्स बटे यहाँ पे जो है वो आप लोग बताइएगा टेन एक्स को क्या हम लिख सकते हैं रूट अंडर साइन एक्स बटे जो है वह रूट अंडर कोस एक्स, बिल्कुल लिख सकते हैं। ये इतना हो गया। अब देखिए ये I equal to integration of pi by six से ये हमारा पाई बाय थ्री और यहाँ पे जो है वह एलसीएम हम लेंगे और ये एलसीएम ले लेंगे तो ये हमारा डी एक्स, यहाँ पे देखिए एलसीएम ले लेंगे तो हमारा रूट अंडर कोस एक्स हो जाएगा। यहाँ पे देखिए ये वन बटा वन, वन से भाग दे देंगे तो ये इतना होगा और ये ऊपर जाके ये गुना हो जाएगा तो ये हमारा कोस एक्स प्लस ये साइन एक्स, ये इतना हो गया। ये कोस एक्स ऊपर चल जाएगा तो यहाँ पे जो है वह आई इक्वल टू जो है वह फाइनल हमारा आ जाएगा पाई बाय सिक्स से जो है वह यानी कि पाई बाय थ्री और ये हमारा रूट अंडर ये कोस एक्स बटे में ये रूट अंडर ये cos x plus root under ये साइन एक्स और ये डी एक्स, ये इतना हो गया। इसका नाम आप फर्स्ट दे दिए, ये इतना हो गया और इनका नाम फर्स्ट दे दिए। अब यहाँ पे हम प्रॉपर्टीज लगाते हैं, यूजिंग प्रॉपर्टीज, Using property, using property zero से a f x d x equal to ये प्रॉपर्टीज होता है जीरो से a f a minus x d x, ये प्रॉपर्टीज होता है। ये प्रॉपर्टीज इसमें हम अप्लाई करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा पाई बाई सिक्स से जो है वह pi by three under root जो है वह ये हमारा हो जाएगा कोस। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम क्या करते हैं तो ये और ये जो है अपर लिमिट और लोअर लिमिट दिया हुआ दोनों को जोड़ देते हैं, ये जो एक्स में से घटा देते हैं। ये हमारा पाई बाई थ्री और पाई बाई सिक्स को जोड़ेंगे तो हमारा पाई बाई टू होगा, ये हमारा pi by two minus x हो जाएगा और ये नीचे में हमारा होगा root under cos pi by two minus x, ये इतना होगा। और ये प्लस ये रूट अंडर हमारा होगा sine pi by two minus x और जो है वो डी एक्स, ये इतना हो जाएगा। अब देखिए ये I इक्वल टू ये हमारा पाई बाई सिक्स से जो है वह पाई बाई थ्री, ये इतना हो गया। और देखिए कोस नब्बे माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा होता है, तो ये हमारा हो जाएगा रूट अंडर ये हमारा होगा साइन एक्स और ये बटे जो है वह रूट अंडर, यहाँ पे देखिए cos pi by two minus x, तो ये भी हमारा क्या होगा, तो ये हमारा होगा साइन एक्स प्लस ये root under sine pi by two minus x root under cos x, तो ये हमारा कोस एक्स। इनका नाम सेकेंड दे दीजिए, समीकरण फर्स्ट और सेकेंड को। देखिए ये आपको हम बता दें कि इसी टाइप का जो है क्वेश्चन जो है वो यानी 2011 में और 2000 जो है वो 19 में, 2011 में दो नंबर में आया हुआ है और 2000 यानी कि दो में यानी कि 2019 में जो है वो पाँच नंबर में आया हुआ है। और यही जो है वह सेम क्वेश्चन जो है वो 2012 में जो है वो पाँच नंबर में आया हुआ है। ठीक है, तो आप लोग अच्छे से देखिएगा, ये जो क्वेश्चन है ये 2012 में भी जो है वह ये इतना ही दिया हुआ है, तो इतना दिया हुआ है, तो इनसे आगे इनको सॉल्व करिएगा। ठीक है, इस टाइप का क्वेश्चन आ जाता है। हम यहाँ पे जो है वो adding equation, adding equation first and equation second, then we get, then we get, यानी इक्वेशन फर्स्ट एंड सेकेंड को हम ऐड करते हैं तो ये हमारा एल एच एस वाला यानी कि ऐड होगा तो ये हमारा होगा टू आई और ये लिमिट हो जाएगा पाई बाय सिक्स से जो है वह पाई बाय थ्री और ये हमारा रूट अंडर ये कोस एक्स बटे में ये root under cos x plus ये रूट अंडर साइन एक्स, ये इतना हो गया। प्लस देखिए दोनों का लिमिट जब सेम रहता है तो दोनों को हम एक जगह लिख सकते हैं, तो ये हमारा है, ये हमारा है root under sine x plus root under cos x और ये रूट अंडर जो है वो हमारा साइन एक्स, ये इतना है। और यहाँ पे जो है वो ब्रैकेट बंद कर दीजिए और ये डी एक्स है तो डी एक्स, ये इतना दे दिए। अब देखिए यहाँ पे जो है वो हम क्या करते हैं तो यहाँ पे हम एलसीएम लेते हैं, तो एलसीएम ले लेंगे तो हमारा
टू आई इक्वल टू ये हमारा पाई बाय सिक्स से जो है वह पाई बाय थ्री, और यहाँ पर हम एलसीएम ले लेंगे तो ये देखिए ये हमारा कोस एक्स प्लस ये हमारा हो जाएगा रूट अंडर साइन एक्स, और ये नीचे में जो है वो हमारा हो जाएगा कोस एक्स प्लस ये रूट अंडर ये हमारा साइन एक्स ब्रैकेट बंद डी एक्स। ये और ये भाई साहब कैंसिल, ये और ये भाई साहब कैंसिल, तो टू आई इक्वल टू ये हमारा पाई बाय सिक्स ये पाई बाय थ्री और ये जो है वह ये हमारा ये इतना हो गया, और ये का स्थान पे वन डी एक्स हो जाएगा, ये वन और ये डी एक्स, ये इतना हो गया। तो अब देखिए upper limit minus lower limit लगाइए तो ये टू आई इक्वल टू यहाँ पे वन का integration हमारा एक्स हो जाएगा, ये जो है वह पाई बाय सिक्स से पाई बाय थ्री। अब देखिए ये I equal to upper limit minus lower limit यानी टू आई इक्वल टू ये हमारा हो जाएगा यानी कि पाई बाय थ्री माइनस ये पाई बाय सिक्स हो जाएगा, यानी पाई बाय थ्री का मतलब हो गया साठ डिग्री, अब माइनस पाई बाय सिक्स का मतलब तीस डिग्री, ये हमारा आता है तीस डिग्री, तो ये जो है वह टू आई इक्वल टू जो है वह तीस डिग्री, तो देयर तीस डिग्री जो है वह यहाँ पे नहीं लिखिए, यहाँ पे जो है पाई बाय सिक्स लिखिए, यहाँ पे therefore I equal to pi by यहाँ पे जो है वह ये कितना हो जाएगा हमारा, तो पाई बाय जो है वह ये हमारा कितना होगा, तो पाई बाय ये जो है वह छः दूनी बारह, ये पाई बाय बटे जो है वह बारह जो है वह हमारा आंसर फाइनली हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए अब जो है वह हम इनका यानी कि नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि नाइन नंबर क्वेश्चन लेते हैं, तो आप लोग अच्छे से देखिएगा। तो देखिए नाइन नंबर क्वेश्चन गिवन दिया हुआ है, नाइन नंबर गिवन दिया हुआ है, ये आई इक्वल टू जो है वह हमें दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, तो ये हमारा जीरो से पाई बाय टू और ये हमारा दिया हुआ है साइन के power four x d x, ये क्वेश्चन जो है वह दिया हुआ है। तो चलिए इनको हम सॉल्व करते हैं, तो आप लोग अच्छे से देखिएगा। तो यहाँ पर भी जो है वह ये प्रॉपर्टीज होता है, ये जो प्रॉपर्टीज होता है यानी कि ये हमारा जीरो से a f x d x equal to जो है वह जीरो से a f a minus x d x, ये प्रॉपर्टी जो है वो हम लगाते हैं। यहाँ पे क्या हम ये अप्लाई करेंगे, यहाँ पे हम पहले नहीं अप्लाई करेंगे, अप्लाई करेंगे तो ये हमारा बहुत ही लंबा बन जाएगा। ठीक है, यहाँ पे ये प्रॉपर्टी जो है वह नहीं अप्लाई करिए। ठीक है, ये आपको हम बताएं यहाँ, यहाँ पे जो है वह ये आप लोग नहीं अप्लाई करिएगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए ये हम मानिए कि बना रहे हैं, ये आई इक्वल टू जो है वह हम ये जो है वह यानी कि ये साइन पावर फोर है, तो क्या हम इनको लिख सकते हैं साइन स्क्वायर एक्स का होल स्क्वायर, ये लिख सकते हैं। अब देखिए sine square x equal to formula होता है one minus cos two x बटे ये टू होता है, का होल स्क्वायर है तो होल स्क्वायर, तो ये जो है वह इसके स्थान पर हम ये इतना लिख सकते हैं, ये हमारा जीरो से पाई बाय टू और ये हमारा हो जाएगा वन माइनस ये कोस टू एक्स बटे टू का होल स्क्वायर, ये इतना हो गया। अब देखिए ये आई इक्वल टू जो है वह जीरो से पाई बाई टू और ये हमारा ऊपर में हम इनको तोड़ देंगे ए माइनस बी का होल स्क्वायर पर ये one minus two cos two x और ये हमारा प्लस ये कोस स्क्वायर टू एक्स बटे जो है वह टू डी एक्स। यहाँ पे one by two as a constant बाहर हो जाएगा, तो ये हमारा आई इक्वल टू जो है वो वन बाई टू कॉन्स्टेंट बाहर हो गया, तो ये जीरो से पाई बाई टू और यहाँ पे देखिए ये वन माइनस ये two cos two x plus, अब देखिए वो कोस स्क्वायर टू एक्स का फॉर्मूला होता है, ये हमारा होता है वन प्लस ये कोस यानी कि ये one plus cos four x बटे जो है वह टू, ये फॉर्मूला होता है और ये डी एक्स। तो अब देखिए यहाँ पे जो है वह आई इक्वल टू यहाँ पे जो है वह ये टू को हम इस साइड भेज देंगे तो ये वन बाई फोर हो जाएगा, ये जीरो से पाई बाई टू और यहाँ पे एलसीएम लेंगे तभी जाके इनको बाहर भेज देंगे, तो हमारा टू माइनस ये दो दूनी चार कोस टू एक्स प्लस ये वन और ये हमारा हो जाएगा प्लस कोस फोर एक्स और ये डी एक्स, ये इतना हो गया। अब देखिए इनसे आगे इनको हम सॉल्व करते हैं, तो देखिए हमारा अगला स्टेप क्या रहने वाला है, तो ये आई इक्वल टू जो है वह वन बाय फोर, इसका integration करेंगे तो ये देखिए दो में से दो एक तीन, तो ये हमारा तीन एक्स हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए इसका integration हम करेंगे तो माइनस यानी कि four sine two x upon ये टू और ये कोस का होता है साइन, तो ये हमारा हो जाएगा साइन फोर एक्स बाई ये फोर जीरो से पाई बाई टू, तो ये इतना हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे आई इक्वल टू जो है वह वन बाई फोर और यहाँ पे थ्री गुने पाई बाई टू और ये पल माइनस फोर साइन टू गुने ये पाई बाई टू और ये बटे में टू और ये प्लस ये जो है वह साइन चार गुने ये पाई बाई टू और बटे जो है वह फोर, ये इतना हो जाएगा बटे ये हमारा फोर है। और ये लोअर लिमिट रखेंगे तो ये भी जीरो साइन जीरो जीरो सभी जीरो हो जाएगा, तो इनको छोड़ दीजिए। ये I equal to one by four, यहाँ पे देखिए क्या बचा हुआ है, यहाँ पे जो है वह ये बचा हुआ है थ्री पाई बाय टू, ये थ्री पाई बाय टू और यहाँ पे देखिए ये और ये कैंसिल, साइन पाई का वैल्यू कितना होता है, तो साइन जो है वह पाई का वैल्यू कितना होता है, तो जो है वह वो हमारा होता है साइन पाई का वैल्यू ये जो है वह जीरो होता है, ठीक है। ये भी यानी पूरे टर्म को जीरो कर देगा और ये भी जो है वह पूरे टर्म को जीरो कर देगा, तो ये हमारा जीरो मानी प्लस ये जीरो हो जाएगा। तो अब देखिए ये जो है वह फाइनली हमारा आई इक्वल टू आएगा थ्री पाई बाय ये चार दूनी आठ, ये जो है वो हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए अब हम टेन नंबर क्वेश्चन लेते हैं, तो आप लोग अच्छे से देखिएगा। देखिए ये जो है वह इसमें कुछ मिस्टेक हुआ है। देखिए हम कहाँ मिस्टेक किए हैं, देखिए यहाँ पे जो है वह हम डायरेक्टली यहाँ पे देखिए ये टू का स्क्वायर कितना होता है जी, तो टू का स्क्वायर तो फोर होता है। इसको जो है हम ए प्लस बी यानी कि इसको हम ए माइनस बी का होल स्क्वायर पर ब्रेक किए हैं तो ये हो गया। ये टू का स्क्वायर कितना हो गया, ये टू का स्क्वायर यहाँ पर होगा, ये टू का स्क्वायर यहाँ, ये हमारा हो जाएगा कितना हो जाएगा, तो ये गुने टू हो जाएगा, क्योंकि ये टू ये हो गया और ये टू का स्क्वायर फोर हो गया, ये गुने टू यहाँ हो जाएगा, गुने ये टू हो जाएगा, ठीक है, ये गुने टू हो जाएगा, तो ये जो है वो गुने टू, तो ये हमारा हो जाएगा थ्री पाई बटा आठ दूनी सोलह। दिस इज माई आंसर, यही जो है वो हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब हम टेन नंबर क्वेश्चन लेते हैं, तो आप लोग अच्छे से देखिएगा। अब देखिए इसका टेन नंबर क्वेश्चन गिवन I equal to zero से pi by two root under sine x बटे root under sine x plus root under cos x d x. ये 2022 में आया था। इस टाइप का क्वेश्चन पांच नंबर में भी जो है वह कई बार आया हुआ है। तो देखिए यहाँ पे जो है वो हम ये जो है वह दो नंबर में आया हुआ है, ठीक है। और जो है वह ये देखिए ये जो है वह आपको तो ऑब्जेक्टिव में बताए थे, इसका आंसर डायरेक्ट कितना आता है, पाई बाय फोर आता है। तो यहाँ पे एक प्रॉपर्टीज लगाइए और ये जो है वह सॉल्व हो जाएगा। यहाँ पे हम लिखते हैं using, using property, using property zero से a f x d x equal to zero से a f a minus x d x, ये प्रॉपर्टीज होता है। तो ये प्रॉपर्टीज यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे तो ये हमारा जीरो से पाई बाय टू होगा और ये रूट अंडर जो है वह sine pi by two minus x, ये जो है वो हम क्या करते हैं तो दोनों को जो है वह upper limit and lower limit को जोड़ देते हैं, ये एक्स में से घटा देते हैं। तो यहाँ पे जीरो और पाई बाई टू को जोड़ेंगे तो पाई बाई टू होगा, ये हमारा pi by two minus x हो गया और ये नीचे में हमारा होगा अंडर रूट, ये इतना हो गया प्लस अंडर रूट ये इतना हो गया। अब देखिए ये जो है वह इसको फर्स्ट नाम दे दीजिए ताकि आगे हम इनको ऐड भी करते हैं। ये हमारा आई इक्वल टू जीरो से पाई बाई टू, देखिए रूट अंडर साइन यानी कि sine pi by two minus x cos x, ये हमारा कोस एक्स बटे नीचा में भी जो है वह हमारा कोस एक्स होगा प्लस ये हमारा साइन एक्स हो जाएगा। ये हो गया, इसका नाम सेकेंड दीजिए। अब जो है इक्वेशन फर्स्ट और सेकेंड को ऐड कर दीजिए। यहाँ पे लिखेंगे adding equation, adding equation first and इक्वेशन सेकेंड देन, यानी फर्स्ट इक्वेशन सेकेंड को जोड़ेंगे तो आई आई कितना हो जाएगा, टू आई हो जाएगा। और ये हमारा जीरो से pi by two under root ये हमारा साइन एक्स बटे जो है वो अंडर रूट ये हमारा साइन एक्स प्लस ये under root cos x plus ये जो है वह रूट अंडर कोस एक्स बटे जो है वह रूट अंडर ये हमारा कोस एक्स प्लस ये रूट अंडर ये हमारा साइन एक्स, ये इतना हो जाएगा। और ये ब्रैकेट यहाँ पे दे दीजिए डी एक्स, ये इतना हो गया। अब यहाँ पर हम एलसीएम ले लेंगे तो ये हमारा टू आई इक्वल टू जीरो से पाई बाई टू और यहाँ पे जो है वो हम एलसीएम लेंगे तो नीचे में हमारा होगा रूट अंडर ये हमारा होगा साइन एक्स प्लस ये रूट अंडर कोस एक्स, इसको इनसे डिवाइड करेंगे तो ये हमारा होगा रूट अंडर साइन एक्स, कितना होगा तो जी रूट अंडर साइन एक्स, इसको इनसे डिवाइड करेंगे तो ये वन, वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो रूट अंडर कोस एक्स, ये इतना हो गया। और ये डी एक्स, ये ये कैंसिल, ये और ये कैंसिल, तो टू आई इक्वल टू ये जो है वह जीरो से pi by two d x, ये इतना हो गया। अब देखिए ये जो है वह टू आई इक्वल टू ये हमारा एक्स हो जाएगा जीरो से पाई बाई टू। अब देखिए ये जो है वह टू आई इक्वल टू ये हमारा pi by two minus zero, तो यहाँ पे जो है वह two I equal to pi by two, तो देयरफॉर ये I equal to pi by four, this is my answer. यही जो है वो हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग ये क्वेश्चन जो बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए होंगे। तो देखिए इसी टाइप का यानी कि जो है वो यानी कि दस नंबर था ना ये, अब देखिए इसका ग्यारह नंबर क्वेश्चन, ग्यारह नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले यानी कि हम आपको बता दें कि जो है वो चलिए ग्यारह नंबर देखिए लिखिए, ग्यारह नंबर गिवन जो दिया हुआ है उनको हम पहले लिख लेते हैं। ये हमें दिया हुआ है I equal to A to B और ये लॉग एक्स का whole square upon x d x ये दिया हुआ और ये दो हज़ार बाईस में पूछा हुआ है। तो देखिएगा ये भी जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो हज़ार बाईस में आया था, दो हज़ार चौबीस में जो है वो पूछने का चांस हो सकता है। तो देखिए यहाँ पे जो है हम सॉल्व करेंगे सॉल्यूशन, यहाँ पे जो है हम लेट कर लेते हैं आई इक्वल टू जो है वह यानी कि यहाँ पे आई इक्वल टू नहीं, यहाँ पे हम पुट कर देते हैं, यानी कि यहाँ पे जो है वह यानी कि ये जो है वह यानी कि इसको हम पुट करते हैं, यानी पुट ये जो लॉग एक्स है तो इनको हम टी मान लेते हैं, लॉग एक्स को हम टी पुट कर देते हैं। अब इनका जो है वह डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, यहाँ पे लिख दीजिए differentiation with respect to x, इनका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये लॉग एक्स का वन बाई एक्स और ये डी टी बटे डी एक्स, देयरफॉर यहाँ से d x equal to x d t, x d t आ गया। नाउ ये I इक्वल टू ये ए टू बी और ये देखिए लॉग एक्स का स्थान पर क्या हो जाएगा, टी स्क्वायर हो जाएगा बटे ये एक्स और ये डी एक्स के स्थान पर एक्स डी टी, ये इतना हो गया। तो देखिए एक्स से एक्स कैंसिल, ये I इक्वल टू जो है वह ये हमारा हो जाएगा ए से बी और ये जो है वह टी स्क्वायर डी टी, ये इतना हो गया। ये देखिए I इक्वल टू इसका integration हो जाएगा टी क्यूब बटा तीन, ये ए से बी, ये I इक्वल टू जो है वह टी इक्वल टू हम यानी कि यहाँ पे जो है वह क्या पुट किए थे, तो t equal to log x put किए थे, तो यहाँ पे जो है वह t equal to log x रख दीजिए, तो ये हमारा हो जाएगा लॉग यानी कि एक्स का जो है वो कितना हो जाएगा, तो होल क्यूब हो जाएगा, क्या हो जाएगा, तो लॉग एक्स का जो है वो कितना हो जाएगा, तो होल क्यूब हो जाएगा लॉग एक्स का होल क्यूब बटे ये हमारा थ्री हो जाएगा, ये इतना हो गया। देखिए यहाँ पे ए से बी हो जाएगा, ये I इक्वल टू जो है वह यहाँ पे वन बाई थ्री है जो कांस्टेंट बाहर, और ये देखिए लॉग एक्स, एक्स के स्थान पर बी दे देंगे तो बी का होल क्यूब माइनस ये हमारा हो जाएगा लॉग ए का जो है वह होल क्यूब, ये इतना हो गया। अब देखिए लॉग एम बाई एन, तो लॉग एम बाई एन का यहाँ पे हम फॉर्मूला लगा देंगे, तो लॉग एम बाई एन का यहाँ पे जो है वो हम फॉर्मूला लगाएंगे तो हमारा क्या बनेगा, तो ये हमारा बनेगा ये जो है वह यानी कि लॉग एम बाई एन का फॉर्मूला, या फिर देखिए यहाँ पे जो है वह लॉग एम बाई एन का कैसे फॉर्मूला लगेगा, यहाँ पे जो है वह क्यूब चढ़ा हुआ है, तो यही हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग ये क्वेश्चन जो है वह बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए होंगे। तो देखिए यहाँ तक में जो है वह अभी तक में इलेवन ही क्वेश्चन जो है वह दो नंबर में आया हुआ था। अब देखिए इसका पांच नंबर वाला जो है वो अब हम सॉल्व करते हैं। देखिए यहाँ पे दो हजार ग्यारह से दो हजार बाईस तक में जो है वह हमें यानी कि ग्यारह क्वेश्चन आया था दो नंबर में, ठीक है। अब हम पांच नंबर वाला को लेते हैं तो आप लोग अच्छे से देखिएगा। तो देखिए पांच नंबर वाला जो है वह फर्स्ट नंबर क्वेश्चन जो है वह ये हमारा है गिवन, ये आप लोग खुद से बनाइएगा, ठीक है। ये I इक्वल टू जो है वह ये दिया हुआ है जीरो से पाई बाय टू, ये आपका होमवर्क रहेगा, ठीक है। ये हमारा है कोट एक्स और ये बटे में जो है वह रूट अंडर ये हमारा होगा कोट एक्स प्लस ये रूट अंडर टेन एक्स और ये डी एक्स, ये जो है वह दो हज़ार उन्नीस में जो है वह पांच नंबर में आया था। और ये देखिए एक क्वेश्चन और है हमारा दो नंबर, देखिए यहाँ पे गिवन ये I इक्वल टू दिया हुआ है, ये हमारा दिया हुआ है जीरो से पाई बाई टू, ये रूट अंडर कोस एक्स बटे ये root under sine x plus ये रूट अंडर कोस एक्स, ये दिया हुआ है। ये भी जो है वह ये आया था दो हज़ार बारह ईस्वी में आया था पांच नंबर में। ये जो है वो दोनों क्वेश्चन आप खुद बनाइएगा, इनका आंसर डायरेक्ट पाई बाय फोर आएगा। ये हम जैसे टेन नंबर क्वेश्चन बनाए हैं, ये जो क्वेश्चन हम बनाए हैं, ये क्वेश्चन जैसे ये हम बनाए हैं सेम टू सेम है, तो आप लोग जो है वह इनको खुद से बनाइएगा। ये जो है वो क्वेश्चन बहुत ही आसान क्वेश्चन और ये बन जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब इनका थ्री नंबर क्वेश्चन लेते हैं, तो आप लोग अच्छे से देखिएगा।
अब देखिए इसका थ्री नंबर क्वेश्चन गिवन I equal to zero से pi by four log one plus tan x d x दिया हुआ है। चलिए इनको हम सॉल्व करते हैं। सबसे पहले इनका नाम आप फर्स्ट दे दीजिए। सॉल्यूशन, यहाँ पर हम यूजिंग, यूजिंग प्रॉपर्टी, यूजिंग प्रॉपर्टी जीरो से a f x d x equal to ये प्रॉपर्टीज होता है जीरो से a f a minus x d x, ये प्रॉपर्टीज होता है। ये प्रॉपर्टीज हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे। ये हमारा आई इक्वल टू जीरो से पाई बाय फोर ये लॉग ये वन प्लस ये टेन, ये देखिए दोनों का जो यानी कि ये प्रॉपर्टीज ये होता है कि आप अपर लिमिट लोअर लिमिट को जोड़ दीजिए, एक्स में से घटा दीजिए। यहाँ पे जो है वो हम अपर लिमिट लोअर लिमिट को जोड़ेंगे तो पाई बाई टू यानी फोर होगा, तो ये हमारा pi by four minus x, ठीक है, ये इतना हो गया डी एक्स। यहाँ पे जो है वो हम टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला लगाते हैं। तो ये फॉर्मूला होता है टेन ए माइनस ये होता है टेन बी बटे जो है वो ये one plus tan A into tan B, ये फॉर्मूला होता है। तो ये आई इक्वल टू जीरो से पाई बाय फोर ये लॉग ये हमारा होगा वन प्लस ये हमारा होगा tan A minus tan B, tan B बटे जो है वो one plus tan A into tan B, ये हो गया। और ये डी एक्स है तो डी एक्स, ये इतना हो गया। इतना तक समझने में कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। अब देखिए इनसे आगे ये आई इक्वल टू ये जीरो से पाई बाय फोर और ये लॉग ये हमारा होगा one plus tan pi by four का मान वन माइनस ये टेन एक्स बटे ये वन प्लस ये हमारा टेन एक्स, ये इतना हो गया और ये डी एक्स। तो अब यहाँ पे जो है वो हम क्या करते हैं तो एलसीएम लीजिए, जीरो से पाई बाय फोर ये लॉग यहाँ पे एलसीएम लेंगे तो ये वन प्लस ये टेन एक्स, यहाँ पे एलसीएम आएगा वन प्लस टेन एक्स, ठीक है। और इनको डिवाइड करेंगे तो ये इतना आ जाएगा और ये प्लस ये वन माइनस ये टेन एक्स, ठीक है। ये देखिए ये और ये कैंसिल, ये और ये कैंसिल, तो ये हमारा आई इक्वल टू जीरो से पाई बाय फोर लॉग एक एक कितना हुआ दो बटे ये one plus tan x d x, ये इतना हो गया। अब देखिए लॉग एम बाय एन का फॉर्मूला होता है log m minus log n, ये फॉर्मूला होता है। तो यही फॉर्मूला हम यहाँ पे अप्लाई करते हैं। तो ये हमारा आई इक्वल टू ये हमारा हो जाएगा जीरो से पाई बाय फोर, ये हमारा होगा लॉग टू माइनस ये लॉग ये वन प्लस टेन एक्स और ये डी एक्स, ये इतना हो जाएगा। अब सभी अलग अलग हो जाएगा तो ये हमारा हो जाएगा जीरो से, दोनों को अलग अलग कर सकते हैं। तो ये हमारा log two d x minus ये हमारा जीरो से
pi by four log ये one plus tan x d x. देखिए हम इसी को जो है वो हम आई माने थे, तो आई माने थे तो इसके स्थान पर हम आई रख देंगे। यहाँ पे log two as a constant बाहर, और यहाँ पे जो है वो integration ऑफ जीरो से पाई बाय फोर और ये डी एक्स और माइनस, इसको हम इसके स्थान पर आई रख देंगे तो ये आई इस साइड आ जाएगा तो आई आई कितना हो जाएगा, टू आई हो जाएगा, और ये लॉग टू और इसका integration एक्स हो जाएगा जीरो से पाई बाय फोर, ये हो गया। अब देखिए ये जो है वह टू आई इक्वल टू जो है वह ये हमारा होगा लॉग टू और ये जो है वह पाई बाय फोर और माइनस जीरो, ठीक है, ये इतना हो गया। अब देखिए ये जो है वह टू आई इक्वल टू ये जो है वह लॉग टू और ये जो है वह पाई बाय फोर है तो पाई बाय फोर। अब देखिए ये टू से डेढ़ फोर, ये आई इक्वल टू पाई बटा चार दूनी आठ log two, this is my answer. यही जो है वो हमारा फाइनल क्या होगा तो आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग ये क्वेश्चन जो है वह बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए होंगे। तो चलिए अब इनका जो है वो हम फोर्थ नंबर क्वेश्चन लेते हैं, तो आप लोग अच्छे से देखिएगा। तो देखिए इसका फोर्थ नंबर क्वेश्चन जो है वह दिया हुआ है, यानी कि वो हम लिखते हैं फोर्थ नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है, ये गिवन ये क्वेश्चन जो है वह ये कौन सा ईस्वी में आया होगा, यानी आया है, ये जो है वह 2020 में आया हुआ है, ठीक है, ये क्वेश्चन 2020 में आया हुआ था। अब देखिए इसका चार नंबर क्वेश्चन जो है वह गिवन आई इक्वल टू जीरो से ये हमारा कितना है पाई बाय फोर और ये sine square x d x दिया हुआ है और ये 2015 में आया हुआ है। चलिए इनको हम सॉल्व करते हैं तो आप लोग अच्छे से देखिएगा। तो देखिए इनको हम सॉल्व करेंगे तो इसमें जो है वो हम क्या करते हैं, तो यहाँ पे जो है वो ये साइन स्क्वायर है तो इसको जो है वो आप कोस में चेंज कर दीजिए। तो sine square x equal to formula होता है one minus cos two x by two, ये फॉर्मूला होता है। तो यहाँ पे हम सॉल्व करते हैं सॉल्यूशन, ये आई इक्वल टू यहाँ पे ये फॉर्मूला चिपकाएंगे तो जीरो से पाई बाय फोर, ये साइन स्क्वायर एक्स की जगह पर वन माइनस ये कोस टू एक्स बटे ये टू डी एक्स, ये I equal to one by two as a constant बाहर जीरो से पाई बाय फोर हो जाएगा, ये वन माइनस ये cos two x d x ये हो जाएगा। ये आई इक्वल टू जो है वो वन बाई टू, अब देखिए वन का integration एक्स और ये कोस का कितना होगा, तो कोस का हमारा होता है साइन, तो ये हमारा हो जाएगा साइन टू एक्स बटे जो है वह कितना हो जाएगा टू हो जाएगा और ये जीरो से पाई बाय फोर। अब यहाँ पे अपर लिमिट लोअर लिमिट लगाते हैं तो ये हमारा I equal to one by two, यहाँ पे हम पहले ये अपर लिमिट लगाएंगे तो पाई बाय फोर और माइनस ये साइन टू गुने ये पाई बाय फोर बटे टू और ये माइनस यहाँ पे देंगे तो जीरो देंगे तो जो है वह सभी जीरो हो जाएगा, ठीक है, तो माइनस जीरो दे दीजिए। देखिए ये दो दूनी चार, ठीक है, ये हमारा आई इक्वल टू जो है वह वन बाई टू,
और ये हमारा पाई बाय फोर माइनस यहाँ पे देखिए साइन पाई बाय टू का मान कितना होता है तो वन होता है, तो ये हमारा वन बाय टू हो जाएगा। तो ये हमारा आई इक्वल टू इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो पाई बटा आठ माइनस एक बटा चार, यही जो है वो हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग ये चार नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए होंगे। तो चलिए अब हम पांच नंबर क्वेश्चन लेते हैं, तो आप लोग अच्छे से देखिएगा। अब देखिए इसका five number question given I equal to जो है वो जीरो से पाई बाई टू यानी कि log tan x plus cot x d theta जो है वो tan theta plus cot theta d theta दिया हुआ है और ये प्रूव करना है पाई लॉग टू और दो हजार अठारह में पांच नंबर में आया हुआ है। तो सॉल्यूशन, तो देखिए सबसे पहले आप क्या करिएगा, ये जो टेन है इसको साइन कोस में चेंज करिए, तो ये जीरो से पाई बाई टू लॉग ये टेन थीटा को हम लिख सकते हैं कितना, साइन थीटा बटे ये कोस थीटा, और ये कोस थीटा को लिख सकते हैं कोस थीटा बटे ये साइन थीटा, ये लिख सकते हैं। तो अब देखिए और ये डी थीटा, अब देखिए ये आई इक्वल टू ये जीरो से पाई बाई टू लॉग यहाँ पर एलसीएम ले लेंगे, ये हमारा होगा साइन थीटा इंटू में कोस थीटा, ये कोस से कोस कैंसिल बचेगा, साइन ऊपर में गुना हो जाएगा तो ये साइन स्क्वायर थीटा प्लस ये साइन साइन कैंसिल बच जाएगा तो ये हमारा होगा कोस स्क्वायर थीटा और ये डी थीटा। अब देखिए ये आई इक्वल टू जीरो से pi by two log sine square theta plus cos square theta का मान वन होता है और ये हमारा होगा sine theta into cos theta, ये हो गया और ये डी थीटा। यहाँ पे देखिए ऊपर में टू से गुना कर देते हैं और जो है वह नीचे भी हम टू से गुना कर दिए, तो ये गुना कर देंगे तो ये हमारा आई इक्वल टू जीरो से पाई बाई टू ये लॉग ये हमारा टू बट ये देखिए two sine theta into cos theta sine two theta और ये डी थीटा। अब देखिए ये आई इक्वल टू ये जो है वह जीरो से pi by two log m by n, ये हमारा लॉग एम माइनस ये लॉग साइन टू थीटा ये हो गया, इसका जो है वह डी थीटा ये हमारा हो गया। तब देखिए दोनों को अलग अलग कर देते हैं, तो ये हमारा आई इक्वल टू जो है वह जीरो से pi by two log two minus ये जो है वह यानी कि जो है वह ये डी थीटा दे दीजिए, डी थीटा दे दिया माइनस ये जीरो से पाई बाई टू लॉग ये हमारा जो है वह sine two theta d theta, ठीक है, ये इतना हो गया। अब देखिए यहाँ पे जो है वो हम इसका नाम जो है वो हम I one लेकर चलते हैं, तो इसका नाम जो है वो आप फर्स्ट दे दीजिए, हम इसको मान लेते हैं लेट, पहले इसका जो है वह integration हम निकालते हैं, इसका तो इजीली निकल जाएगा, इसका नहीं निकलेगा, इसको हम लेट कर लेते हैं एक I one के इक्वल, ठीक है, इसका हम पहले वैल्यू निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए जीरो से pi by two log sine two theta d theta, ये है दिया हुआ था, ये इतना हो गया था। अब देखिए हम क्या करते हैं, तो इनका नाम जो है वो फिलहाल ए नंबर दे दीजिए, ए नंबर नाम हम दे दिए। यहाँ पे जो है वो हम क्या करते हैं तो पुट करते हैं, पुट ये जो two theta equal to t, two theta equal to t. अब इनको जो है वो हम डिफ्रेंशिएट करते हैं, डिफ्रेंशिएशन विथ रिस्पेक्ट टू, इनको डिफ्रेंशिएट करते हैं, डिफ्रेंशिएशन विथ रिस्पेक्ट टू, हम थीटा के रिस्पेक्ट में differentiate theta, differentiation with respect to theta on both side. तो इनको थीटा के रिस्पेक्ट में करेंगे तो ये हमारा टू हो जाएगा और ये डी टी बटे डी थीटा। यहाँ देयरफॉर यहाँ जो है वो हम डी थीटा का मान निकालेंगे तो ये डी टी बाय टू हो जाएगा, ये इतना हो गया। अब यहाँ पे चूंकि अपर लिमिट लोअर लिमिट दोनों को हम चेंज करना पड़ेगा, अपर लिमिट अपर लिमिट को यानी कि हम चेंज करेंगे तो ये यहाँ पे यानी कि थीटा का स्थान पर जो है वह यानी कि अपर लिमिट एट ये जो है वह थीटा इक्वल टू जो है वह किस पर पाई बाई टू पर पहले निकाल लेते हैं, तो ये हमारा पाई बाई टू और ये ये टी हो जाएगा, तो ये ये cancel, therefore t equal to pi आ गया। अब देखिए हम निकालते हैं लोअर लिमिट, लोअर लिमिट लिमिट निकालते हैं at theta equal to zero पर। तो ये देखिए ये दो गुने जीरो इक्वल टू टी, तो देयरफॉर ये टी इक्वल टू जीरो आ गया है, जीरो आ गया। तो अब देखिए नाउ हम यहाँ से आई वन इक्वल टू लिए थे, यहाँ से देखिए यानी कि जीरो रखे थे तो टी इक्वल टू जीरो आया, और ये हम थीटा के पाई बाई टू रखे थे तो ये हमारा पाई आ गया, ठीक है, ये इतना आ गया। अब देखिए हम जो है वह क्या करते हैं, तो जो है वो हम क्या करते हैं यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो है वो हम यानी कि जो है वह ये देखिए लॉग साइन टू थीटा है, लॉग साइन कितना है तो टू थीटा है, तो यहाँ पे थीटा इक्वल टू हम टी पुट किए थे तो ये हमारा होगा लॉग साइन टी, ये लॉग साइन टी हो जाएगा, और ये डी थीटा का स्थान पर ये हमारा होगा डी टी बाई ये टू हो जाएगा, डी टी बटे टू हो गया, ये इतना हो गया। अब देखिए इसको जो है वो ये वन बाई टू है जो कांस्टेंट बाहर हो जाएगा, तो ये हमारा वन बाई टू और ये जीरो से पाई ये लॉग ये हमारा साइन टी और ये डी टी, ठीक है, ये इतना हो गया। अब देखिए यहाँ पे हम क्या करते हैं, ये इतना हो गया। तो अब जो है वो हम क्या करते हैं, इनको जो है वो हम क्या करते हैं तो लेट कर लेते हैं। लेट क्या करते हैं, तो यहाँ पे देखिए हम जो है वह लेट कर लेते हैं। यहाँ पे जो है वो यानी कि एफ एक्स इक्वल यानी कि एफ T, F T equal to जो है वह लॉग साइन टी हम कर लेते हैं, ठीक है। अब देखिए हम निकालते हैं एफ, ये जो है वो हम निकालते हैं pi minus T, F pi minus T. तो देखिए लॉग ये हमारा साइन, ये पाई माइनस टी, ये इतना हो गया। अब देखिए ये जो है वह F pi minus T equal to देखिए ये लॉग, और यहाँ पे देखिए साइन पाई बाय यानी पाई माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा होता है, तो ये साइन टी हो गया। तो देखिए ये हमारा F pi minus T equal to, ये देखिए इसको हम एफ टी माने थे, तो देखिए ये जो है वह एफ टी के इक्वल हो गया है। तो देखिए ये जो है वो हम एफ टी इक्वल टू जो है वह यानी कि इतना लेकर चले थे, ये दोनों जो है वह बराबर हो गया। तो जब भी जो है वो ये बराबर हो जाता है तो यहाँ पे जो है वह यानी कि प्रॉपर्टीज लगता है। यहाँ पे जो है वो हम प्रॉपर्टीज यहाँ पे जो है वह लिखते हैं यूजिंग, आप लोग लिख लीजिएगा यूजिंग प्रॉपर्टी, यूजिंग प्रॉपर्टीज। ये प्रॉपर्टीज होता है जीरो से टू ए और ये एफ एक्स और ये डी एक्स इक्वल टू ये प्रॉपर्टीज हो जाता है टू और ये जीरो से ए, टू इंटू जीरो से ए और ये F x D x when कब होता है, जब व्हेन कब होता है, तो जब ये एफ और ये two A minus x equal to F x, जब ये कंडीशन को ये होल्ड कर जाता है तब जाके ये कंडीशन होता है। तो चलिए अब हम इनसे आगे इनको सॉल्व करते हैं, तो आप लोग अच्छे से देखिएगा। तो इतना तक जो है वो आप लोग जो है वो बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए। तो इनको हम लिख सकते हैं यहाँ पे जो है वो हम इनको लिख सकते हैं आई वन इक्वल टू ये हम वन बाई टू गुने ये टू और ये जीरो से पाई बाई टू और ये log sine T D T, इनको हम ऐसे लिख सकते हैं। तो ये बिल्कुल हम ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए इनसे आगे इनको हम जो है वह सॉल्व करते हैं। तो ये देखिए ये और ये भाई साहब कैंसिल, तो ये हमारा आई वन इक्वल टू जीरो से pi by two log sine T D T, ये इतना आ गया है। यहाँ पे देखिए एक फॉर्मूला हम अप्लाई करेंगे, वो हम फॉर्मूला यहाँ पे जो है वो हम लिखते हैं। तो वह फॉर्मूला हमारा रहने वाला है, वह ये फॉर्मूला रहने वाला है, यानी कि integration of A to B F x D x equal to integration A to B F T D T. ये यानी कि हम जो है वह यानी कि ये प्रो, यानी प्रॉपर्टीज होता है कि जो है वह यहाँ पे अगर x है यानी कि x के रिस्पेक्ट में यानी कि इनका integration हो रहा है, तो आप इनको t के रिस्पेक्ट में भी जो है वह integration करिएगा, लेकिन दोनों को जो है वह यानी कि अपर लिमिट लोअर लिमिट अगर जो है वह सेम रहता है यानी कि समान आप रखते हैं तो उसमें कोई चेंज नहीं होता है। तो इनको हम लिख सकते हैं ये आई वन इक्वल टू ये जीरो से pi by two log sine theta d theta, ठीक है, इनको लिख सकते हैं। अब इनका नाम आप दे दीजिए, कौन सा नंबर दीजिएगा, तो हमारा एक नंबर था, अब इनका नाम दे दीजिए दो नंबर। अब देखिए ये दो नंबर दे दिए हैं, तो अब हम यहाँ पे प्रॉपर्टी लगाते हैं यूजिंग, यूजिंग प्रॉपर्टी, जीरो से a f x d x equal to ये जीरो से a f a minus x d x ये हो जाएगा। अब देखिए ये हमारा हो जाएगा आई वन इक्वल टू ये हमारा होगा जीरो से पाई बाई टू लॉग ये हमारा होगा sine pi by two minus theta ये और ये डी थीटा। तो अब देखिए ये आई वन इक्वल टू ये जीरो से pi by two log sine log sine ये देखिए pi by two minus theta equal to क्या होता है, तो ये हमारा कोस थीटा न होता है, तो यहाँ पे दीजिए ना कोस थीटा, तो ये हमारा हो जाएगा कोस थीटा डी थीटा। इनका नाम थर्ड दे दीजिए। अब हम सेकेंड और थर्ड को ऐड कर देते हैं, तो यानी कि सेकेंड जोड़ थर्ड ऐड करेंगे तो ये हमारा आई आई कितना हो जाएगा, टू आई हो जाएगा, और ये जीरो से पाई बाई टू ये हो जाएगा लॉग साइन थीटा प्लस ये लॉग कोस थीटा और ये हमारा डी थीटा, ये इतना हो गया। अब देखिए यहाँ पे जो है वो हम क्या करते हैं, तो टू आई इक्वल टू जो है वह जीरो से pi by two log m minus log n, तो ये हमारा लॉग एम इंटू एन ये फॉर्मूला हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है वह लॉग एम इंटू एन यानी कि sine theta into cos theta हो जाएगा और ये डी थीटा। यहाँ पे टू से डिवाइड कर दिए, टू से मल्टीप्लाई, कोई दिक्कत नहीं होगा। अब देखिए ये two I one equal to ये जीरो से pi by two log two sine theta की ये हमारा होता है साइन टू थीटा और ये बटे टू डी थीटा हो जाएगा। लॉग एम बाई एन का फॉर्मूला लगाते तो two I one equal to zero से पाई बाई टू और ये लॉग यहाँ पे एम बाई एन का फॉर्मूला लगाएंगे साइन टू थीटा माइनस ये जीरो से pi by two log two d theta, ये इतना हो गया। अब देखिए इनसे आगे इनको हम सॉल्व करते हैं। ये इतना हो गया था, तो देखिए इनको जो है वो हम क्या माने थे, तो आई वन माने थे। यहाँ पे देखिए ये जो है वह यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, देखिए इसी को जो है वो हम यानी कि आई वन बराबर जीरो से pi by two log sine two theta d theta, इन्हीं को जो है वो हम क्या माने थे, तो यहाँ पे देखिए इन्हीं को जो है वो हम माने थे यानी कि आई वन माने थे। तो इसके स्थान पर हम ये आई वन का जो है वह मान रखते हैं। तो यहाँ पे हम रखेंगे ये जो है वो हमारा कितना है, तो ये हमारा है two I one equal to ये हमारा हो जाएगा आई वन माइनस यहाँ पे log two as a constant बाहर हो जाएगा और यहाँ पे जीरो से pi by two d theta, ये इतना हो गया। हमें तो आई वन का ही मान चाहिए, तो आई वन का मान चाहिए, तो देखिए यहाँ से ये जो है वो हमारा टू आई वन, ये आई वन इस साइड आएगा तो ये minus I one equal to minus log two और ये थीटा हो जाएगा और ये जीरो से पाई बाई टू। तो अब देखिए टू आई में से आ जाएगा तो ये आई वन हो जाएगा और ये माइनस लॉग टू और ये पाई बाई टू माइनस ये ये हमारा जीरो हो जाएगा, ये इतना हो गया। तो अब देखिए ये आई वन इक्वल टू ये हमारा minus pi by two log two, ये इतना आई वन का मान हो गया। अब देखिए हम क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन में देखिए ये हम क्वेश्चन में लिए थे, ये इतना के ही इक्वल आई माने थे, तो आई वन का हम मान निकाल लिए, इसमें अब हम रखते हैं। तो यहाँ पे जो है वो हम क्वेश्चन को जो है वो हम लिखते हैं। तो आप लोग देखिए यहाँ पे जो है वो नाव, यहाँ पे लिखिएगा नाव, ये जो आई इक्वल टू जो है वह ये जीरो से पाई बाय टू ये लॉग टू और ये डी थीटा माइनस, ये इसके स्थान पे हम आई वन माने थे, ये आई वन हो गया। तो अब देखिए आई वन का वैल्यू हम ये इतना निकाले थे, तो ये I equal to log two as a constant बाहर, और ये जीरो से pi by two d theta minus I one का मान हमारा था माइनस पाई बटे टू लॉग टू, ये इतना था। अब देखिए इसको जो है वो हम सिंप्लीफाई करते हैं, ये हमारा हो जाएगा लॉग टू और इसका थीटा हो जाएगा जीरो से pi by two minus minus plus हो जाएगा और ये pi by two log two हो जाएगा, ठीक है।
सब्जी बना लेलियै?
और
नून मिला देलियै। बनबे करै जाइ छी तहन अपने माथा लागै छियै।
गेट हटा दियो, ये इतना हो गया। अब देखिए यहाँ पे जो है वह लॉग टू और ये हमारा pi by two minus zero, upper limit minus lower limit लगा देंगे, यहाँ पे पाई बाई टू लॉग टू, और ये देखिए ये हमारा pi by two log two और ये हमारा पाई बाई टू लॉग टू। तो देखिए pi by two pi by two, तो यानी कि हाफ हाफ कितना हो जाएगा, तो ये हमारा फुल हो जाएगा, यानी कि लॉग टू पाई जो है वो यानी पाई लॉग टू, यह जो है वो हमें प्रूव करने के लिए मिला था और यही जो है वो हम प्रूव कर दिए। तो आपको जो है वो हम बारी बारी से जो है वो हम दिखा देते हैं, तो आप लोग इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। तो देखिए पहले आप जो है वो इनका इतना स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, और फिर हम जो है वो नेक्स्ट को जो है वो दिखाते हैं। देखिए इतना ले लिए होंगे, तो अब देखिए ये जो है वो आप इनका इतना ले लीजिए, इतना ले लिए, इतना स्क्रीनशॉट ले लिए। अब देखिए इसका जो है वो इस ये जो है वो पूरे यानी कि पेज का ले लीजिए, ये ले लिए। अब देखिए अब जो है वो आप जो है वो इनका ले लीजिए, इनका जो है वो इतना तक जो है वह, तब जाके ये इतना लिखने के बाद जो उसमें पेज में हम दिखाए थे उतना लिखने के बाद जो है वह तब यहाँ से आप लोग लिखना स्टार्ट करिएगा। इतना ले लीजिए और ये जो है वह इतना ले लिए, ठीक है, ये इतना हो गया। अब देखिए यहाँ पे जो है वह इस पेज में जो है वह इतना बना है, तो ये आप इतना फुल ले लीजिए और फिर जाके ये इतना ले लीजिए। तो उम्मीद करती हैं कि आप लोग ये बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए। तो अब देखिए इनका जो है वो हमें ये पांच नंबर था, अब देखिए इसका six number question, six number question यहीं पे हम लिखते हैं।
गिवन जो है वह लिखते हैं I इक्वल टू जीरो से पाई बाय फोर और ये हमारा है टेन एक्स माइनस ये एक्स और ये tan square x d x. ये क्वेश्चन जो है वो 2013 में आया हुआ है, ठीक है। तो चलिए इनको हम सॉल्व करते हैं, तो आप लोग अच्छे से देखिएगा। तो देखिए ये भी क्वेश्चन जो है वो आप इनको भी इम्पोर्टेंट रख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो है वो हम पुट करेंगे, क्या करेंगे, तो यहाँ पे जो है वो हम पुट कर लेते हैं, पुट ये जो टेन एक्स माइनस एक्स है इसको जो है वो हम टी पुट कर देते हैं। यहाँ पे हम पुट कर देते हैं, पुट ये tan x minus x equal to t. अब इनका डिफ्रेंशिएट करिए, differentiation with respect to x, तो टेन का कितना हो जाएगा, इसका हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स और माइनस ये एक्स का वन, इसका हो जाएगा d t by d x. ये इतना हो गया, तो ये इतना हो गया। तो यहाँ जो है वह यहाँ देखिए sec square x minus one कितना होता है, टेन एक्स होता है, टेन स्क्वायर एक्स होता है, तो ये हमारा हो जाएगा टेन स्क्वायर एक्स और ये इसको इस साइड भेज देंगे तो डी एक्स इक्वल टू ये डी टी, ये इतना हो गया। अब जो है वो हम अपर लिमिट और जो है वह लोअर लिमिट यानी कि हम रखते हैं। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो है वह यानी कि हम यानी कि जो है वह यानी कि एक बक्सा बना दिया है, ठीक है। ये यहाँ पे जो है वो हम रखते हैं, तो आप लोग देखिएगा। तो यहाँ पे जो है वो हम क्या करते हैं, यहाँ पे जो है वो अपर लिमिट रखते हैं, अपर रखते हैं, यहाँ पे जो है वह लोअर रखते हैं, लोअर। यहाँ पे देखिए x इक्वल टू जो है वह पाई बाय फोर है, यहाँ पे x इक्वल टू जो है वह पाई बाय फोर है, तो यानी कि x इक्वल टू जब हम यहाँ पे पाई बाय फोर रखेंगे, इसको छोड़ दीजिए, यहाँ पे हम लिखिए देते हैं चूंकि upper limit, upper limit at x equal to pi by four, यहाँ पे हम रखेंगे तो ये टेन पाई बाय फोर अब माइनस ये pi by four equal to t. तो यहाँ पे टेन पाई बाय फोर का वैल्यू वन हो जाएगा, तो ये वन माइनस ये पाई बाय फोर ये टी का वैल्यू आया है, अपर लिमिट ये इतना आया है। अब हम निकालते हैं lower limit, lower limit at x equal to zero पर, तो ये हमारा हो जाएगा टेन जीरो माइनस ये जीरो इक्वल टू कितना होगा, तो ये हमारा टी हो जाएगा। टेन जीरो का मान जीरो, तो देयरफॉर यहाँ से टी इक्वल टू जीरो आ गया, टी का वैल्यू निकल गया, इतना निकल गया। तो अब हम क्वेश्चन में रख देते हैं नाउ ये जो है वह I इक्वल टू ये वन माइनस ये पाई बाय फोर ये जीरो ये इतना था, और यहाँ पे देखिए ये इतना की जगह पर हम टी पुट की है तो ये टी दे देंगे, और ये देखिए ये जो है वो tan square x d x का स्थान पे डी टी दे देंगे, ये हमारा डी टी हो जाएगा। अब देखिए ये I इक्वल टू इसका integration हो जाता है टी स्क्वायर बाई टू, तो ये वन बाई टू कॉन्स्टेंट बाहर, ये हमारा टी स्क्वायर हो जाएगा, ये जीरो से one minus pi by four. तो अब देखिए हम जो है वह वैल्यू रखते हैं आई इक्वल टू ये वन बाई टू, और यहाँ पे देखिए ये हमारा वन माइनस ये पाई बाई फोर का होल स्क्वायर माइनस ये जीरो, ये इतना हो जाएगा। आप जो है वह इनको सॉल्व करिएगा तो यहाँ पे देखिए ये वन बाई टू और यहाँ पे जो है वह क्या करिएगा, यहाँ पे एलसीएम लेंगे तो ये हमारा फोर हो जाएगा, फोर माइनस पाई यानी फोर माइनस पाई बटे फोर हो जाएगा का होल स्क्वायर, नीचे वाला हो जाएगा चार चौके सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, देयरफॉर आई इक्वल टू जो है वह यानी कि चार माइनस ये पाई का होल स्क्वायर बटे सोलह दूनी बत्तीस, ये जो है वो हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग ये छह नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए होंगे। तो चलिए अब इनका सात नंबर क्वेश्चन लेते हैं, तो आप लोग अच्छे से देखिएगा। अब देखिए इसका सेवन नंबर क्वेश्चन जो है वह 2022, 2011, 2014, 2016 में आया हुआ है। तो इनको जो है वो हम सॉल्व कर लिए हैं, आप लोग देखिएगा। ये हमारा I equal to zero से pi by two log sine x इसका कहता है यानी कि integration निकालने के लिए, या फिर रहेगा जीरो से pi by two log cos x, दोनों का प्रोसेस आप सेम करेगा। यहाँ पे जो है वो हम प्रॉपर्टीज लगाते हैं, using properties zero to a f x d x equal to properties होता है zero to a f a minus x d x, ये प्रॉपर्टीज होता है, ये प्रॉपर्टीज यहाँ पे लगा दिए, तो ये दोनों को हम जोड़ देंगे तो ये पाई बाई टू होगा, ये जो है वह pi by two minus x ये हो गया, तो ये pi by two minus x cos x हो जाएगा। अब ये एक और दो नंबर इक्वेशन को हम ऐड करते हैं, तो यहाँ पे हम लिख देंगे adding equation first and second then we get. तो इनको ऐड करेंगे तो ये आई आई टू आई हो जाएगा और ये जीरो से pi by two log sine x plus log cos x. अब देखिए log m plus log n का फॉर्मूला होता है log m into log n, तो ये हमारा लॉग एम इंटू एन हो गया। यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई कर दिया और टू से डिवाइड कर दिया, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। Two sine x into cos x sine two x हो जाएगा और नीचे में टू है तो टू। यहाँ पे लॉग एम बाई एन का फॉर्मूला लगाएंगे तो लॉग एम बाई एन का फॉर्मूला होता है log m minus log n d x. ये टू आई इक्वल टू, ये देखिए ये जो है वह यानी कि ये जीरो से pi by two log sine two x d x, ये इतना हो गया, माइनस ये जीरो से pi by two log two d x हो गया। देखिए इसका तो integration हो जाएगा आराम से। यहाँ पे जो है हम इसके स्थान पे I one दे देते हैं, I one इसको हम लेट कर लिए है, तो ये two I equal to I one minus ये लॉग टू और ये जीरो से pi by two d x where यहाँ पे I one का ये जो मान है वो हम लिख दिए है, ठीक है। अब देखिए ये टू आई इक्वल टू ये हमारा I one minus, यहाँ से I one का वैल्यू चाहिए तो ये लॉग टू कांस्टेंट बाहर, ये कुछ नहीं है, डी एक्स का integration एक्स हो जाएगा जीरो से पाई बाई टू, इसका नाम हम ए नंबर दे दिए। इसको अब जो है वो I one को हम सिंप्लीफाई करते हैं। तो I one को हम सिंप्लीफाई किए थे तो आपको हम बताए थे, इनसे पिछले भी क्वेश्चन में बताए थे जो है वह। तो अब देखिए ये I one equal to इतना मान ली तो टू एक्स को टी पुट कर लेंगे, इसको एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे तो ये इतना हो जाएगा। तो अब देखिए अब देखिए यहाँ से अपर लिमिट निकालते हैं at x equal to pi by two पर, तो टी इक्वल टू टू गुने पाई बाई टू, तो therefore t equal to pi हो जाएगा। लोअर लिमिट निकालेंगे एट एक्स इक्वल टू जीरो पे, तो टी इक्वल टू दो गुने जीरो इक्वल टू जीरो, ये इतना हो जाएगा। तब देखिए जीरो से पाई हो जाएगा log sine t d t बटे टू हो गया। तो इनको जब हम सिंप्लीफाई करेंगे तो ये इतना होगा। अब देखिए यहाँ पे जो है वह ये जो है वह इसको जो है वो हम यानी कि x के टर्म में लाएंगे, x के टर्म में लाएंगे तो जो है वह यानी ये हमारा t के टर्म में है, इनको x के टर्म में लाएंगे तो हमारा कोई चेंज नहीं होगा। तो यही यूजिंग पर using properties a to b f x d x लिखा हुआ है, a to b f t d t, इनको जो है वह हम x के जो है वह x के वेरिएबल में जो है वो हम चेंज कर दिए। तो इसको चेंज कर दिए तो ये इतना आया है, ये इसको हम एफ एक्स मान लेंगे और ये pi minus x equal to formula लगाएंगे ताकि देखिए यहाँ पे प्रॉपर्टी जो होता है जीरो से two a f x d x equal to होता है टू, ये हम बाहर कर देते हैं और ये जीरो से a f x d x when f two a minus x equal to जब एफ एक्स होता है, तो वही प्रोसेस यहाँ पे लगाए हैं। F x equal to log sine x, यहाँ पे एफ पाई माइनस एक्स निकाल लिए तो ये log sine pi minus x हो जाएगा और ये pi minus x equal to log sine x हो गया, that is pi f pi minus x equal to f x हो गया। यहाँ पे जो है हुआ I one equal to one by two गुने टू जीरो से pi by two log sine x d x, ये इतना हो गया। तो अब देखिए यहाँ पे जो है हम इसी का जो यानी कि इसका जो यानी कि मान हम आई यानी कि माने थे, तो यहाँ पे therefore I one equal to I हो गया। तो यहाँ पे जो है वो हम यानी फोर यानी ए इक्वेशन से हम चलते हैं, तो two I equal to I one minus pi by two log two हो जाएगा। तो टू आई इक्वल टू ये हमारा इसी का स्थान पे आई वन दे देंगे तो आई वन माइनस ये पाई बाई टू इतना, तो इसका जो है फाइनल आंसर हमारा हो जाएगा I equal to pi by two minus pi by two log two जो है वो हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग ये बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए होंगे। तो चलिए अब हम इनका।